हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए बच्चों की इम्यूनिटी अच्छी रहे, सर्दी में ज़्यादा जुकाम, खांसी, बुखार ना हो, बिल्कुल बढ़िया सा सेहत हो तो इसके लिए ड्राई फ्रूट पाउडर बनाना शेयर कर रहे हैं। immunitybooster पाउडर और बहुत इजी तरीके से घर में बनाते हैं। तो कढ़ाई में फोर टीस्पून के करीब घी डाले हैं और मखाना को उसमें भून के निकालेंगे। जितना भी बनाना हो उस हिसाब से धीरे धीरे करके इनमें भून के निकाल लेते हैं। थोड़ा सा टाइम देते हैं दो से तीन मिनट का और बिल्कुल कुरकुरा सा हो जाए तब इसे निकाल लेते हैं। वापस फिर घी डालते हैं और किशमिश को भून के निकाल लेते हैं। किशमिश को पीस नहीं सकते तो उसे साबुत डालेंगे। तो ये फक्की के जैसा बनाएँगे। आराम से चार पाँच चम्मच आप यूज करें और दूध पी लें ऊपर से, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब देखिए हमारा किशमिश भून गया है, उसे निकाल लेते हैं। अब उसी तरह से बादाम को भी भून के निकाल लेते हैं। बादाम को तो हम बिल्कुल पाउडर बनाएँगे, तो इसे अच्छी तरह से भी भूनना है और इसमें एक अच्छा सा सौंधापन सा आ जाए इतना हमें भूनना है। तो जितना भी आपको यूज करना हो उस हिसाब से आप इसमें बादाम डाल सकते हैं। हम बेसिक इसमें बादाम और मखाना का ही ये पाउडर बनाएंगे मेन तो, तो हम थोड़ा बादाम ज़्यादा दे रहे हैं और मखाना भी ज़्यादा देंगे। अब हम वापस घी डालेंगे और एक एक बॉल, छोटा सा बॉल से आटा दिए हैं और हाफ हम उसमें सूजी मिक्स किए हैं और थोड़ा सा उसे भी हम मिक्स करेंगे इस पाउडर के अंदर। तो इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं, इसमें अच्छा सा खुशबू आ जाए उतना हमें भूनना है। तो इसमें हमें पाँच मिनट का टाइम लगेगा, लगातार चलाते रहेंगे तो ये अच्छा खुशबूदार बन के तैयार होगा और बढ़िया सा खुशबू आने लग जाए तब तक हमें भूनना है। हल्का सा कलर चेंज होगा तब तक हमें भूनना है। अब ये देखिए बिल्कुल बढ़िया सा भून के तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसमें थोड़ा सा हम सौंफ ऐड करेंगे और खीरे का बीज ऐड करेंगे। तो हम इन दोनों को भी घी के अंदर थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि इसका टेस्ट भी बढ़िया सा आ जाए, इसमें भी एक खुशबू सा आ जाए, सौंधापन सा आ जाए। तो देखिए इसे भी भून लेते हैं। बस इसमें एक मिनट का टाइम लगेगा और बस ये भून के तैयार हो जाता है। इसमें ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है हमें, घी के अंदर इसमें अच्छा सा टेस्ट आ जाता है, इतना ही हमें भूनना है और निकाल लेना है। इस तरह से हमने इन पांच चीज़ों को लिया है, जिसमें कि मखाना है, बादाम है, किशमिश है और थोड़ा सा आटा और सूजी हमने भून के लिया है और थोड़ा सा हमने सौंफ लिया है भून के। तो इन सब चीज़ों को भून के हमने ले लिया है। अब इसमें से किशमिश छोड़ के हम बाकी चीज़ों को पीस के तैयार कर लेंगे। तो आटा तो हमारा भुना हुआ पिसा हुआ ही है, तो उसे एक बड़ा बर्तन में डालते हैं। बादाम को पीस के डाल रहे हैं हम, बिल्कुल बढ़िया से पीस के डाल दिए हैं। थोड़ा बादाम हम सिंपल ही डाल देंगे, मखाना को भी पीस के डाल देते हैं, बिल्कुल इस तरह से पतला सा चिकना सा कर देते हैं।
जितना मीठा रखना हो उतना शक्कर भी हम पीस के निकाल लेते हैं। ये हमने शक्कर पीस के ले लिया है, इसे भी इसमें मिक्स कर देते हैं। उसके बाद जो हमारा थोड़ा सा हम इसमें जो साबुत डालेंगे ड्राई फ्रूट, उसे डाल देते हैं। तो थोड़ा मखाना डाल देते हैं, थोड़ा बादाम डाल देते हैं, थोड़ा सा किशमिश तो हम इसमें पूरा ही डालेंगे। तो पूरा किशमिश हम इसमें डाल देते हैं और सौंफ जो हमारा भुना हुआ था उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। तो ये सारी चीज़ हम इसमें एक साथ ही हमें मिक्स करके और बढ़िया से मैश कर देना है। तो देखिए सौंफ भी हम इसमें डाल देते हैं और शक्कर पाउडर तो हमने डाल ही दिया है। तो थोड़ा सा इलायची पाउडर भी हम इसमें ऐड कर रहे हैं ताकि इसका फ्लेवर और भी बढ़िया सा आ जाए। आप अपने हिसाब से कोई भी इसमें बढ़िया सा फ्लेवर डाल सकते हैं। आ, तो अब इसे हम हाथ से मिक्स करेंगे। हाथ से ये बहुत ही अच्छा सा मिक्स होता है। तो बिल्कुल इस तरह से दबाते हुए हाथ से और इसे मिक्स कर देते हैं। तो दो से तीन मिनट हमें मिक्स करेंगे तो ये बढ़िया से मिक्स हो जाएगा। आप इसमें और ज़्यादा घी भी यूज कर सकते हैं, जितना आप कर सकते हैं उस हिसाब से। तो हम इसमें दो तीन चम्मच घी और ऐड कर रहे हैं और इसे भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब इसमें एक बढ़िया सा घी तैयार हो गया है और ये बढ़िया सा बन गया है। इसे आप यूँ ही डब्बा में पैक करिए और बस सुबह सुबह बच्चों को खिलाइए, दूध ऊपर से पिलाइए और बहुत ही बढ़िया सा हमारा immunitybooster powder तैयार हो गया। धन्यवाद डियर फ्रेंड।